हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ शिपाली गिर्दवाल और आप देख रहे हैं कंसर्टीज आज की वीडियो में मैं आपको रिवाइस कराऊंगी एन्वेल रिटन फिर से क्योंकि बीच में टेक्स अॉरिट्स का टाइम हो गया और हमने से काफे साय लोग उसके अंतर बिजी हो गए तो अब हमें दुबार से अन्वेलिटन शुरू करनी है इस बार देट एक्स्टेंट होने की उमीद बहुत ही कम है और देट एक्स्टेंट होने की टाइम पर यह भी प्रॉमिस किया गया था कि इसको वामेंट सेंप्लिफिकेशन जैसे कुछ अभी दिखने रहा और जितना जीसटीन बिजी है उससे मुझे कोई भी उमीद भी नहीं है कि सिंप्लिफिकेशन जैसा कुछ आएगा बर फिलाल अन्वेलिटन जैसी है उसको मैं आपको बताऊंगी कि आप उसको तीन-चार स्टेप में बहुत एजिली कैसे फाइल कर सकते हैं अब तो कॉलमोस जितने भ वो चैलेंज़ेंगे कि एक तो जो मुझे अमेंट्मेंट्स वाली फिगर भन नहीं है अब अगर आपके क्लाइंट ने लॉग मेंटेन किया है कि उन्होंने जीस्ट आवन में कब-कब किस महीने का कौन सा इन्वाइस अमेंड किया है तो आपके लिए बहुत असान है अदर आप इसको प्रोसेस करना अपके लिए मुझ्किल हो जाएगा देन डेटा करने में सबसे पहले मुझे अडिकनसिलेशन पार्ट बनाना है अगर आप एन्वाइन ठीक फाइल करते हैं फंडमेंटली तो आपकी जो नाइन सी है यानिकि और बहुत ही असानी से फाइल हो आपको फर्स करना ऐसमें आपको पहले क्लाइंस से उसका जू फाइनेशय से उसका चूड डेटा वह हो प्नेट करने उसमें मुझे क्योंकि नौ महीने का डेटा मेले से रल्इबन तो आपको जो नो महीने की टर्नो और वह उनसे लेनी पड़ेगी देन जो फाइनन फिटन वो आपको पर इंडस्ट्री के हिसाब से किसी बिजनेस वर्टिकल के हिसाब से हो आपको देखने पड़ेंगे इसके अंदर मुझे बाटना है और इसके लिए आपको बहुत ही फंडामेंटल बेसिक सा प्रिंसिपल बताऊंगे अपके सारे के सारे कोश्चन का अंसर आपको इसी प्रिंसिपल की बेसिस पर मिल जाएगा जहां तक आपकी टॉन ओवर की बात है आप अपनी सारी की सारी जो लग को अटेस्के लिए और अर्मेंट्वाट्री जो कुछ करना था उसी प्रिंट तक कर लिये थे फिर जो मिल एकुंद कांट है वो वा है जो मैंने एक्स्टेंड़ की दिखाया रिटन्स्में और एक्स्टेंड़ की अंदर एकने टेक्सपे की यह जैंदी इस पे इयुक आपको डिवाइड करना है, C पार्ट वो बनता है जो मैंने आज तक डिक्लेड नहीं किया, यह निकिस पर मैंने आस तक अभी GST पेई नहीं किया, अब मैं उसको reflect कैसे करा हूँ, तो आपके लिए बहुत आसान है, आपका A प्लस C हमेशे टेबल नंबर 4 के अंदर आएगा, और जो आपका B है, वो आपका टेबल नंबर 10, 11 के अंदर आएगा, जब मैं आपर टेबल नंबर 4 बोल रही हूँ, तो इसका मतला 5 को भी मैं इंक्लूड कर रही हूँ, उसमें exempted supplies जानी है, तो जिन पर टेक्स नहीं लगना, but obviously during the period अगर वो ही है, तो वो भी आपको कवर क करननी पड़ेगी, तो मेरी यानि की 4, 5, 10, 11 सम मिला के मेरी total turnover से match करनी चाहे, अच्छा, इसको match करनी काद मेरा ITC आता है, तो ITC को जो कवर करती है, table 6, 7, 8 कवर करती है, 8 के लिए आपको पहले भी बोल चुगी, सिफ रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, और को CBICB सर्कुलों में बोल चुका है की, रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, तो उसको लेगे, कोई भी confusion है, कि ये इसकी विर्यास से जो difference आ रहा है, क्या मुझे पे करना है, क्या मेरी लाइबिल्टी है, वो सब confusion रखने की बिल्कुछ जरुवत नी है, वो सिफ रिकंसिलेशन पर्पस इसके लिए है, दिन जो मेरी टेवल नमबर 6 और 7 है, 6 के अंदर जो मेरी 3B का डेटा है, वो ऑटो पॉपलेटों की आता है, जो मेरा ITC है, उसमें से जितना आपका LJBल ITC था, वो आपको लेना है, 7 के अंदर है कोई रिवर्सल आपने दिरिट किया, वो आपको दिखाना है, ध्यान लखि जो मेरी 7 table 7J, जो मेरा इसमें रॉन अंबर आएगा, वो ही आपको नाइन C के अंदर हैं की टेक्स और रुपोर्ट के अंदर भी जाएगा, जो मेरी GST के अधर रुपोर्ट है, यह सब फाइलिंग के बाद, नो टेवल एच्टेवल एच्टेशन कोड की है, इन वर्ड और के अनदर हैं के बाद, तो बहुत आई चीजे हमारी भूल चुकी होंगे, बहुत आई चीजे मिस्कट के होंगे, अभी तक अगर अगर आप देखो तो 50% भी अनुल रिटन फाइल नहीं है, तो ताइम भी बहुत कम है, और अनुल रिटन पंडिंग बहुत जादा है, तो यहाँ पर अब मेरे लिए conceptually समझने के साथ-साथ यही बहुत भर हुई कि मुझको बहुत ही फास्ट प्रॉसेस कर सकूँ तो इसके लिए मैंने अपको इसका stepwise details बताई कि अब किस तरीकी से प्रॉसेस कर सकते हैं so with this important discussion I would like to close this video thank you so much कुछ प्रॉसे बहुत है